नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और न्यू वीडियो में। दोस्तों अभी मैंने तमाम झालर के ऊपर वीडियो डाला है जिसमें झालर बना के मल्टी कलर एलईडी से झालर बनाया, उसमें बताया कि आप झालर बना के और मोबाइल के Charger से कैसे उसे आप यूज कर सकते हैं। तो भाई उस पर काफ़ी कमेंट आए कि भाई एक Charger से और कितने एम्पियर के Charger से कितने एलईडी हम जला सकते हैं। जैसे कि एक एम्पियर किसी के पास Charger है तो वो कितने एलईडी का झालर बना के चला सकता है। तो आज की इस वीडियो में टोटल हम डाउट आपका क्लियर करने वाले हैं, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो दोस्तों वीडियो लास्ट तक देखिएगा क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आप एक मोबाइल के Charger से कितने एलईडी जला सकते हैं। वो भी आपका देखिए Charger का एम्पियर पे डिपेंड होता है, अलग-अलग जो भी आपका मतलब Charger होगा, जितने मोबाइल का Charger होगा सबका एम्पियर अलग-अलग होता है। तो पूरा मेथड आज समझेंगे कि हम हमारा हमारे पास जो भी Charger है उस Charger से हम कितने एलईडी जला सकते हैं। तो आइए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। और स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ कई वैरायटी के Charger, जैसे कि यहाँ हमारा एक एम्पियर का Charger है, एक दशमलव दो एम्पियर का Charger, यहाँ दो दशमलव एट एम्पियर का, मतलब इस तरह से आपके पास भी तमाम अलग-अलग तरह के Charger होंगे। तो भाई देखिए यहाँ अब जो हमारा मल्टी कलर एलईडी है, यहाँ पे हमारा मल्टी कलर एलईडी ये 3.7 वोल्ट से लेके 4.2 वोल्ट तक वोल्टेज मिलता है, तो ये अच्छी तरह से काम करता है। ठीक है, उसके ऊपर जाता है तो थोड़ा ओवर हीट होने लगता है, इसलिए जब आप झालर देखे होंगे हमारी, तो झालर के बीच में मैंने एक सीरीज में रेजिस्टेंस लगा दिया। वो क्यों? क्योंकि थोड़ा सा वोल्टेज ड्रॉप कर देगा और हमारे एलईडी को वोल्टेज थोड़ा कम मिलेगा तो हमारा एलईडी ख़राब नहीं होगा। ठीक है, तो ये हमारा एक एक एलईडी 3.7 से लेके 4.2 तक वोल्टेज देंगे तो प्रॉपर काम करेगा। अब यहाँ देखिए, जब हम मोबाइल के Charger से जलाने के लिए बनाते हैं तो सभी एलईडी को हम पैरेलल में जोड़ते हैं, यानी एक का प्लस दूसरे का माइनस, सॉरी एक का प्लस दूसरे का प्लस, इस तरह सबका प्लस प्लस एक साथ और सबका माइनस माइनस एक साथ जोड़ते हैं तो हमारा पैरेलल में जुड़ता जाता है। सीरीज में जब हमें जोड़ना होता है तो एक का प्लस दूसरे का माइनस, एक का प्लस दूसरे का माइनस, इस तरह हम सीरीज में जोड़ते हैं। लेकिन हमारा मोबाइल के Charger से जलाने के लिए सभी कनेक्शन पैरेलल में करना होता है। अब यहाँ देखिए मेथड हमें समझना यह है कि हम एक Charger से कितना एलईडी को जला सकते हैं। तो यहाँ मैं पकड़ लेता हूँ एक, जो हमारे पास एक एम्पियर का Charger है। ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं एक एम्पियर का यहाँ पे हमारा Charger है। तो अब हम इसका मेथड समझेंगे कि हम एक एम्पियर Charger से कितने एलईडी जला सकते हैं जिससे हमारा Charger भी ख़राब नहीं होगा। तो अब देखिए यहाँ आपका एक एम्पियर Charger है, थोड़ा सा मेरा लिखावट थोड़ा उतना अच्छा नहीं है लेकिन आप माफ़ करिएगा। एक एम्पियर का Charger है मेरा। अब इसको आप जब मिली एम्पियर में भाग देंगे तो ये आपका हो जाएगा, ये देखेंगे एक हज़ार मिली एम्पियर।
ठीक है, एक हज़ार मिली एम्पियर। ये बात आपको समझ में आ गई, एक एम्पियर में हमारा एक हज़ार मिली एम्पियर होता है। <clears throat> अब हम एलईडी को समझ लेते हैं। जो हमारा ये मल्टी कलर एलईडी यानी आरजीबी एलईडी होता है, ये हमारा 3.7 से लेके 4.2 वोल्ट तक चलता है। लेकिन जो ये करंट लेता है, एम्पियर लेता है, वो इसका एम्पियर कितना होता है, पॉइंट टू जीरो, ठीक है, point two zero, sorry point two zero नहीं, यहाँ बीस मिली एम्पियर, बीस मिली एम्पियर। ये हमारा एक एलईडी कितना लोड लेगा, बीस मिली एम्पियर। बात समझ में आ रही है आपको? तो यहाँ हमारा एक एम्पियर Charger में होता है एक हज़ार मिली एम्पियर, और हमारा एक एलईडी कितना ले रहा है वोल्टेज, ये बीस मिली एम्पियर। तो अब हम क्या करेंगे, एक हज़ार में हम बीस से भाग दे देते हैं, एक हज़ार में बीस से भाग दे देंगे तो हमारा कितना आएगा, बीस पचास सौ, ठीक, ये जीरो कट गया, यहाँ हमारा जो जीरो है उठ के यहाँ पे चला आया, तो कितना आया आंसर, पचास। देखिए यहाँ पे हमारा आंसर कितना आया, पचास। इसका मतलब क्या हुआ, जो हमारे पास एक एम्पियर का Charger है उससे हम पचास एलईडी जला सकते हैं, ठीक है, पचास एलईडी हमारा जल सकता है। लेकिन आप उससे चार दस, मतलब आप दस एलईडी कम कर दीजिए, यानी चालीस एलईडी जलाएंगे तो ना आपका Charger ख़राब होगा ना कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। चालीस एलईडी का झालर बना के आप बड़े आराम से मात्र एक एम्पियर के Charger से जला सकते हैं, ठीक है। ठीक इसी तरह से अब मान लीजिए आपके पास अगर दो एम्पियर का Charger है तो यहाँ दो एम्पियर का Charger होगा तो क्या होगा, इसका आप मिली एम्पियर निकालेंगे तो कितना होगा, दो हज़ार मिली एम्पियर, ठीक है। इस तरह दो हज़ार मिली एम्पियर होगा। जब दो हज़ार को आप भाग देंगे अपना बीस मिली एम्पियर, क्योंकि हमारे एलईडी कितना खा रही है करंट, बीस मिली एम्पियर। आप गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ बीस मिली एम्पियर हमारा एक करंट ले रहा है, तो दो हज़ार यानी दो एम्पियर का Charger है तो पचास गुणे दो यानी दो सौ पीस, तो सौ पीस एलईडी हम दो एम्पियर Charger से जला सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा हम डाउन रखेंगे क्योंकि हमारे Charger पे ज़्यादा लोड ना पड़े, फुल लोड कभी नहीं दिया जाता है। तो हम मैक्सिमम मान के चलिए सत्तर से अस्सी एलईडी एक मोबाइल के Charger से हम जला सकते हैं। जैसे कि मेरे पास देखिए यहाँ पे ये पंद्रह एलईडी का झालर है, तो पंद्रह एलईडी के झालर को मैं कितना हूँ देर जलाता रहूँ, हमारे पास अगर आधा एम्पियर का Charger है, यानी जो आपका कीपैड वाला मोबाइल होता है उसका Charger है, तो भी इसको जलाते रहेंगे, आपका Charger ख़राब नहीं होगा और झालर भी आपका फुल ब्राइटनेस में जलेगा। तो दोस्तों इस तरह से आपके पास जो भी झालर मतलब सॉरी जो भी आपके पास Charger है उसका आप गुणा गणित यहाँ पे लगा के, जैसे आपका 1.2 है तो देखिए यहाँ पे जब 1200 मिली एम्पियर हो जाएगा, और इसी तरह से आपका जब डेढ़ एम्पियर का होगा तो 1500 मिली एम्पियर, तो वहाँ आप 20 मिली एम्पियर का गुणा भाग लगा के और वहाँ पे आप उतना एलईडी उससे थोड़ा सा आप कम रखेंगे। जैसे आपका मैंने यहाँ बताया ना कि यहाँ 50 एलईडी तो आ रहा है एक एम्पियर में, लेकिन आप 10 एलईडी घटा दीजिए तो आपके Charger पे लोड नहीं पड़ेगा, जल्दी ख़राब नहीं होगा। इसी तरह से दो दो एम्पियर का Charger है तो यहाँ आप 80 एलईडी कर लीजिए, 70 कर लीजिए, ठीक है। तो इस तरह से देखिए हमारे पास ये झालर मैं थोड़ा सा आपको जला के दिखाता हूँ। मेरे पास यहाँ देखिए 1.2 एम्पियर का Charger है, और जब भी आप झालर बनाएंगे इस तरह का एक फ्यूजेबल रेजिस्टेंस ज़रूर लगा देंगे जो ओवरलोड के में आपका ये काम करेगा, नहीं तो पाँच वोल्ट पूरा करंट जाएगा तो आपका एलईडी शॉर्ट होने का डर रहेगा। तो यहाँ देखिए मैं इसे कनेक्ट कर देता हूँ और इसे सप्लाई में लगा देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं जो हमने इसी Charger से लगाया 1.2 से, अभी ये मात्र 15 है। अगर ये रातों दिन जलता रहे तो हमारा Charger ये ख़राब नहीं होगा। यहाँ मैं 40 एलईडी लगा दूंगा तो भी हमारा 1.2 एम्पियर का जो Charger है वो अच्छी तरह से सभी एलईडी को ग्लो कराएगा और वो ख़राब भी नहीं होगा। दोस्तों इस तरह से आप जब भी झालर बनाएंगे अपना कैलकुलेट कर ले कर लेंगे कि आपको कितने एलईडी का बनाना है, उस हिसाब से आपको Charger ले लेना है और अपना झालर बना के आप दिवाली में सजावट कर सकते हैं बहुत कम खर्चे में। दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबाना न भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।